अबनेता महमूद और अमिताब बच्चन के बीच पिता और पुत्र जैसा रष्टा था खुद महमूद भी ये कहते थे कि यदि हरवन शराय बच्चन ने अमित को जन्म दिया है तो मैंने उसे कमाना सिखाया है पर एक बार महमूद अमिताब बच्चन की एक आदत से काफी नराज हो गए थे ये कहानी मैं आपको बताऊंगा लेकिन इससे पहले ये जान लेते हैं कि इन दोनों के बीच इतना करीबी रिष्टा कैसे बना दरसल महमूद के भाई अनور अली भी अबनेता रहे हैं अनور अली और अमिताब बच्चन साथ हिंदुस्तानी में एक साथ नजर आये थे और इसी दोरान दोनों के बीच में दोस्ती हो गई थी अकेले अमिताब बच्चन को अनور अली ने काफी सहरा दिया था और अपने पास ही उन्हें रखा भी था और इस तरह दिरे-दिरे महमुद से भी उनकी पहचान हुई थी महमुद ने अमिताब बच्चन को देखते ही बता दिया था कि ये लड़का काफी आगे जाएगा पर उन दिनों अमिताब बच्चन की फिल्में ज्यादा चल नहीं पा रही थी और जब महमुद बॉमबे टुगोवा नाम की फिल्म बनाने लगे तब उसमें अमिताब बच्चन को लीड काश्ट कर लिया हाला कि ये फिल्म तो उतना नहीं चली थी पर अमिताब बच्चन के लिए बॉमबे टुगोवा मील का पत्थर साबित हुई इसी फिल्म के बाद उन्हें जन्जीद मिली और फिर अमिताब बच्चन शोहरत की बुलंदी पर पहुँच गए इसके बाद अमिताब बच्चन के पिता की तब्यूत खराब हो गई थी तब महमूद उनसे मिलने आते थे पर जब महमूद की बाई पास सरजरी हुई तब एक ही अस्पटाल में होने के बावजूद अमिताब बच्चन ने अपने भाईजान की कोई खबर नहीं ली इस बाद से महमूद खफा हो गए थे देखिए ये गेर इंटर्वियू जिसमें महमूद ने इस बाद का जिक्र किया था सकसेस में जिसादमी को सकसेस मिले उसके दो बाफ हो जाते हैं एक बाफ वो जो पैदा करता है और एक बाफ वो जो पैसा कमाना सिखाता है तो पैदा करने वाला बाप तो बच्चन साहब हैं और मैं एक बाप बैठा हूँ जिसमें कमाना सिखाया अपने साथ में रखके घर में रखके पिक्चरें दिलाईं पिक्चरों में काम दिया है बहुत इज़त करता है अमीद मेरे बैठा होगा पीछे से मेरी आवाज लेकिन आखरी आखरी में मुझे इतना फील हुआ जिबकि मेरा बाइपास हुआ ओपन हार्ट सरजरी तो उसके एक दो हफ़ता पहले इनके फादर जो थे बच्चन साहब वो गिर गए थे तो मैं उन्हें देखने के लिए अमित के घर गया एक कट सी कि मानूँ हुआ के को घर गए जौइफ आद्मी है और उसके एक हफते बाद में मेरा बाइपास हुआ तो आमित अपने वालिद को लेके वहां आए बिज के ली जहां मेरा बाइपास हुआ था लेकिन अमेद ने माँ ये दिखा दिया कि असली बाप असली होता है और नकली बाप नकली होता है पैसा सिखाने वाला बाप क्या है जो कि बाप जिसने पैदा किया है उसने आके मुझे हास्पिकल में विश भी नहीं किया मुझसे मिलने भी नहीं आया एक गेटबेल सुन का कार्ड भी नहीं भेजा एक चोटा का फूल भी नहीं भेजा ये जानते जोए कि भाईजान भी इसी हॉस्पिरल में है तो फेरे साथ में तो कर लिया मैं बापी हूं उसका मैंने माफ कर दिया हाला कि बाद में दोनों ने अपने गिले शिक्वे दूर किये थे पर जब महमूत का इंतकाल हुआ तब अमिता बर्चन बहुत दुकी थे